हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू Classes में। बात करेंगे Class 10th के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध कौन-कौन से हैं, उनको लिखेंगे कैसे, क्या तरीका रहेगा ताकि अपने छः में से छः मार्क्स आ जाएं, ठीक है। और उसके बाद में डिस्कस करेंगे अपने प्रार्थना पत्र, ठीक है, विज्ञापन, ये बड़े क्वेश्चन हो गए जो आपके पेपर में आपसे पूछे जाने वाले हैं। उसके बाद में अपने व्याकरण के जितने भी टॉपिक है, चाहे प्रत्यय हो, उपसर्ग हो, क्रिया, संधि, अविकारी यानी अव्यय, ठीक है, समास, सर्वनाम, विशेषण, सभी को डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद में अपने चैप्टर्स के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस गद्य और पद्य भाग से, कवि और लेखक परिचय कौन सा इंपॉर्टेंट है उनको भी डिस्कस करेंगे। अपठित गद्यांश और पद्यांश को सॉल्व कैसे करेंगे, और सारे वीडियोस आपको मिलेंगे। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके टेंथ के हर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो सभी सब्जेक्ट के उनको अपलोड किया जा रहा है एग्जाम से पहले, ठीक है ना, ताकि आपके शानदार परसेंटेज बने, ठीक है। अब बात करेंगे कि बेरोजगारी, पहला टॉपिक है बेरोजगारी समस्या और समाधान। इसके ऊपर आपको निबंध लिखना है। आपको एग्जाम में ये जो है क्वेश्चन नंबर रहेगा आपके पेपर में अठारहवां, ठीक है ना, और यहाँ पे आपको चार निबंध मिलेंगे, मतलब चार टॉपिक मिलेंगे, उन चारों में से कोई आपको एक अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो ज़्यादा मुश्किल कार्य नहीं है, ठीक है ना। चारों में से अपने को एक अटेम्प्ट करना और उसमें भी हमको पॉइंट्स दे रखे होंगे। जैसे देखिए यहाँ पर दे रखे हैं कि प्रस्तावना, फिर बेरोजगारी बढ़ने के कारण, बेरोजगारी के दुष्परिणाम, फिर है बेरोजगारी के अपने दूर करने के उपाय और उपसंहार, ठीक है। ये टॉपिक इन्हीं को ध्यान में रख के यहाँ पे अच्छे से हाईलाइट करके आपके लिए बताया हुआ है कि आपको लिखना कैसे है, ठीक है। जैसे देखिए प्रस्तावना, प्रस्तावना और उपसंहार, इन चीज़ों के बारे में थोड़ा समझ लीजिए ताकि आपको कोई भी निबंध मिले उसको अच्छे ढंग से आप अटेम्प्ट कर पाए। बाकी ये चीज़ें नॉर्मल है, कॉमन है, क्योंकि हिंदी हम बोलते आ रहे हैं, हिंदी अपनी भाषा है, तो इस पे अच्छी कमांड होती है हर विद्यार्थी की, ठीक है ना, तो ज़्यादा मुश्किल इसमें होने वाली नहीं है, ठीक है। अब देखिए प्रस्तावना के अंदर मतलब जो टॉपिक दे रखा है ना उसके बारे में शुरुआत करनी, मतलब ये है क्या, देखा जाए तो इसकी परिभाषा समझ लीजिए, ठीक है, उसे हम कहते हैं क्या, प्रस्तावना। और उपसंहार क्या होता है, उपसंहार के अंदर अब तक ऊपर जो हमने डिस्कस किया है, मतलब इतने टॉपिक्स में हमने डिस्कस किया है, उसके पूरे का मतलब क्या है थोड़ा सा शॉर्ट शब्दों में बताना, ठीक है, ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इस पूरे इतने बड़े निबंध को हमें आ, मैं यहाँ पढ़ूँ और आप सुने, ये इतना ज़रूरी नहीं है। क्यों? क्योंकि आप इसको अच्छे से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी जो पीडीएफ है वो कहाँ मिलेगी अभी मैं बता दूंगा आपको, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसको, ठीक है ना। तो आपको प्रस्तावना, फिर बेरोजगारी के बढ़ते कारण कि बेरोजगारी बढ़ क्यों रही है, ठीक है ना, यहाँ से आप ये टॉपिक वाइज इसको अच्छे से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। फिर बढ़ने के कारण, और कारण को अगर आप पॉइंट्स में दिखा देते हैं तो और भी बहुत बढ़िया बात होगी, अच्छी बात हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आपको लिखने का तरीका, मतलब आप जो पॉइंट्स लिख रहे हैं उनको एक लाइन छोड़ के नया वाला पॉइंट आपने स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि आपको 300 शब्दों में लिखना है। तो 300 शब्दों में लिखने के लिए आपको बीच में गैप देते हुए आराम से चलना है, ताकि आप अच्छे शब्दों में हैंडराइटिंग का ध्यान रखना है। दूसरी बात, मात्राओं का तो हिंदी में ध्यान रखना ही है। जैसे इंग्लिश में स्पेलिंग एरर काउंट की जाती है, वैसे ही आपके हिंदी में आपको कहाँ बिंदी लगानी है, कहाँ नहीं लगानी है, कहाँ कॉमा आएगा, कहाँ खड़ी पाई आएगी, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे ये ऐसे डैश लगाना चाहिए, ठीक है ना। फिर आगे आपको नीचे कैसा लिखना चाहिए, उसके बाद में बेरोजगारी के बढ़ने के कारण यहाँ पे लिखे, उसके बाद में नेक्स्ट जो टॉपिक है बेरोजगारी के दुष्परिणाम, ठीक है, ये इतना टॉपिक आपने लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे इसको हाईलाइट नहीं किया गया, लेकिन ध्यान रखिएगा ये बेरोजगारी दूर करने के उपाय, ठीक है ना। और आप चाहें तो आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं अपने एग्जाम में और अट्रैक्टिव बनाने के लिए उसे, ठीक है ना, अंडरलाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा बड़ा लिखने की ज़रूरत नहीं, आपको अगर 300 शब्द बोले हैं तो 300 शब्द में ही देना है, ऐसा नहीं कि 5-6 पन्ने भर के आ जाएं, ऐसा नहीं करना आपको। उचित जो शब्द सीमा दी गई उसी के अंदर आपको लिखना है, ठीक है। तो पहला टॉपिक आपकी बेरोजगारी हो गया, सरकारी प्रयास क्या चल रहे हैं, उपसंहार लास्ट में, ठीक है। अगला टॉपिक जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है अपना जल संकट, एक विकट समस्या, ठीक है। जो टॉपिक आपको बताए जा रहे हैं बस उनको तैयार कर लीजिएगा, उनमें से आपको दो तो मिल ही जाएंगे, ठीक है। इसके बारे में वही चीज़, प्रस्तावना, फिर ये जो टॉपिक दे रखे हैं और लास्ट में उपसंहार और ये टॉपिक दे रखे हैं उनके बारे में आपको चार चार पाँच पाँच लाइनें लिखनी है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। इसके बाद में अपने जो टॉपिक है उसको आप अच्छे से तैयार करिएगा, जो है भ्रष्टाचार एक देशद्रोह, ठीक है ना। इस टॉपिक को भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। प्रस्तावना, उपसंहार और बीच में जो पॉइंट है उनके अनुसार, ठीक है ना। तो इसको भी आप ज़्यादा बड़ा लिखने की ज़रूरत नहीं, जैसा कि बताया गया आपको 300 शब्दों में ही लिखना है, तो उतने में ही आप इसको पूरा करने का प्रयास करिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रहे हैं हम ताकि आप उनको अच्छे से तैयार कर पाएँ, और इसकी जो पीडीएफ है वो अपने टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। फिर है बढ़ती महंगाई दुखद जीवन, ठीक है ना, बढ़ती महंगाई दुखद जीवन, इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, बढ़ती महंगाई को। उसके बाद में आपको मोबाइल फ़ोन जो है इसके वरदान और अभिशाप, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है ना। प्रस्तावना, मोबाइल फ़ोन के लाभ, हानियाँ और प्रयोग, इसका संयमित प्रयोग और उपसंहार, ठीक है ना। आपको लगभग यही टॉपिक आपके एग्जाम में मिलने वाले हैं, ठीक है ना। अगला देखते हैं, फिर आपके विद्यार्थी और अनुशासन, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना। विद्यार्थी और अनुशासन, आजकल के विद्यार्थियों में इस चीज़ की कमी होती जा रही है अनुशासन की, ठीक है ना। तो ये विद्यार्थी और अनुशासन ये भी बड़े अच्छे से आपको तैयार कर लेना है।
उसके बाद में है अपना पर्यावरण प्रदूषण, ठीक है ना। पर्यावरण प्रदूषण जो है इसको भी अच्छे से तैयार कर लेना, क्योंकि जिस प्रकार से आजकल के एनवायरनमेंट जो पर्यावरण खराब हो रहा है उसके हिसाब से ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो ये आपको इतने ही निबंध आपको तैयार करने हैं बस, ठीक है ना। आठ निबंध बताए गए हैं, इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा आप, ठीक है ना। और मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे अपने प्रार्थना पत्र, विज्ञापन, जो भी टॉपिक है सारे, ठीक है ना। अब इसकी पीडीएफ जहां आपको बताइए वहां मिल जाएगी, ठीक है। और एक और बढ़ती जनसंख्या विकट, ठीक है ना, ये अभी आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे दिया हुआ है तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप जो ऊपर सात दे रखे हैं इनको तो कंफर्म कर ही लीजिएगा, ठीक है ना। ये आठवें नंबर पे हैं, आप करें तो आपकी इच्छा है, नहीं तो यहाँ पे ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगी। पीडीएफ कहाँ मिलेगी? अपने टेलीग्राम चैनल, ठीक है ना, इंटरव्यू क्लासेस में आपको वो पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको आप तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में जो अपने टॉपिक बचे हैं उन सभी के वीडियो आपको लगातार प्लेलिस्ट में चेक करते रहेगा, वहाँ सारे मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।